क्या आपने कभी सोचा है कि normal जितने भी metal है यानी लोहे को सोने में बदला जा सकता है उन्ही सारे process में से कोई एक process ऐसा भी है जिसको हम real life में consume भी करते हैं और बहुती strongly believe भी करते हैं सोना, चांदी, हीरा, पारस इन सारी चीजों की जो है invention के लिए scientist हाथ दोकर पीछे पड़ चुके थे लेकिन इसका आखर में अंजाम होता क्या है और क्या इन में से कोई एक process आज भी follow किया जाता है आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं history of alchemy, exactly alchemy होता क्या है जितने भी normal metals है जैसे के लोहा हो गया, तामा हो गया इस तरह के और भी जितने भी सारे metals आप आस पास में देखते हो Do you know what is alchemy? लोखन को सोना बनाने का तरीका scientists used to believe that कि जब metal oxidize होता है तो उसमें huge amount में changes आते हैं और उस changes के वज़े से normal से दिखनी वाली कोई भी metal को सोना में बदला जा सकता है and they believe कि ultimate transmission के वज़े से जितने भी normal दिखने वाले metal से उसको सोना में बदला जा सकता है और normal metal को सोने में बदलने के इस process को ही alchemy कहा जाता है alchemy का मतलब सिफ normal किसी metal को सोने या चांदी में बदलना ही नहीं था जबकि इसके इलावा और भी कई सारी चीज़े ancient alchemical studies के अंदर आती है जैसे कि chemistry, physiology, natural philosophy, biology, herbalism, medicine और mystical religion तक ancient time के बड़े से बड़े विज्ञान भी इस process को सच मान बैटे थे कि normal किसी भी basic metal से सोना बनाया जा सकता है और तो और दो king of England Henry IV तक ने देश के सभी विद्धिवान को इस research पे काम करने के लिए कह दिया था तक कि दूसरे देश के राजाओ तक ने इस चीज को support करना शुरू कर दिया ताके उन पे चड़े कर्स को वो चुका सके वही कुछ देश ऐसे भी थे जो कि इस बात को लेकर परिशान थे कि अगर ये alchemy का process सच साबित हो गई और लोहे से सोना बनाना अगर शुरू कर दिया गया तो इससे बहुत जादा नुकसान भी हो सकता है 2nd century BC में चाइना ने इस process को illegal करार दे दिया था और जो भी लोग alchemy practice कर रहे थे या उसके बार में सोच भी रहे थे उनको फासी तक देने की सजा सुनाई जा चुकी थी Roman Emperor के तरफ से ये एलान कर दिया गया था कि alchemy के उपर में जितनी भी book लिखी जा रही है उस process को जहां पे भी explain किया जा रहा है उन सारी books को जला दी जाए एक और बात सुनकर के आपको जटका लग सकता है कि 17th century के दो बड़े scientist यानि Sir Isaac Newton और Robert Boyle को alchemy से बहुत ज़ादा sympathy थी 13th century के philosopher Thomas Aquinas इस subject पे expert थे उनके लिखी गई Tritos में उन्होंने सवाल पूछ डाला कि alchemy से बनाए गए सोने को क्या legal माना जाएगा और क्या ये gold लेन देन में उसी तरह से काम करेगा जैसे कि real gold करता है इनके ये सवाल पूछे जाने पे कई सारो लोगों ने ये अटकले लगाई और लोगों का ये मानना था कि इन्होंने alchemy से बनाए गए सोने से ये दौलत हासिल की है आपने पारस के पत्थर के बार में बहुत सुना होगा लेकिन आपको ये बता दूँ कि पारस का पत्थर कभी reality में exist ही नहीं करता था आलकमिस्टों का मानना था कि पारस का पत्थर किसी भी चीज को छूले तो वो सोना चांडी या फिर खुद पारस भी बन जाएगा और वही पारस का पत्थर अगर किसी patients यानि मरीज को छूले तो वो ठीक हो जाएगा modern science का मानना था कि आलकमिस्ट बच्चों जैसी सोच रखते हैं और ऐसे किसी चीज का transmission होना impossible है लेकिन आज भी हमारे modern science बहुत तेजी से काम कर रही है और कुछ ऐसे चीजों पे भी काम कर रही है जो कि लगभख नामुलकिन है फिर भी उस चीज़ पे काम तो हो रहा है आपको सुनकर हैराणि होगी कि आज भी काम कर रहे लेकिन वह से सोना बनाने के प्रासस के उपर में नहीं वलकि ऐसे medicine बनाने के प्रासस में काम कर रही है जो बड़े से बड़े बिभी और लाइलाज बिमारी को टीक किया जा सके और ऐसे भी medicines पे काम कर रहे हैं जो कि human body को कभी बुड़ापे तक जाने ही ना दे जो कि इंसान को हमेशा जवान बनाए रखे और जहां तक मुझे लगता है इस चीज में 50% सफलता मिल चुकी है और ऐसी दवाईयां बहुत अमीर लोग consume कर रहे हैं या फिर वो superstar जिनको आप हमेशा देखते आ रहे हो जिनको बच्पन से देख रहे हो वो आज भी बुड़ापे के उस stage पे नहीं दिखते जबकि उनकी उ सेंचुरी के बुद्धिस फ्लॉसफर थे और साथ ही साथ वो एक रसायन विज्ञानिक भी थे जो के हमारे नालंदा युनिवर्सिटी के अजश्यारिया थे उस वक्त बहुत सारे लोगों का ये मानना था कि नागर अर्जुन ब्लड सेल्स और ब्लड सर्पलेशन की उपर सिफ सोच पा रहे थे नाग अर्जुन उन सारी चीजों को सच कर देखाए थे और प्राचिन भारत की ये सारे सीक्रेट्स गुरू और शिश्य के प्रंपरा पर टिकी हुई थी लेकिन टर्किस ने जब इंडिया पर अटक किया तो नालंदा युनिवर्सिटी को जला दिया जिसमें नालंदा की सारी लाइबरडी भी जल गई और उस वक्के जितने भी विज्ज्ञानिक थे उन सबको भी मार डाला गया तो आलकमिस्ट और जितने भी सारे विज्ञानिक चीजों पर रिसर्च किया जा रहा था वो सारे के सारे राज बन कर रह गया आपको यां कवर कीवी चीज को एजीली कंजियूम भी करते हैं और बहुती स्ट्रॉंगली बिलीव भी करते हैं और वो कोई और चीज नहीं वो मेडिसीन है जिसको हम आज की डेट में होमियोपेथिक के नाम से जानते हैं होमियोपेथी को लेकर के एक तरह से प्री क्योर हो जाता है तो डाट वस्टेश अफ आलकमी आपको कितना कुछ पता था और कौन सी ऐसी चीज थी जो के आज इस वीडियो में आपको जानने को मिला कौन से इसे इंट्रेस्टिंग फैक्ट आपको अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना ऐसे और